Hello everyone, very good morning. कैसे हैं आप सभी? सो, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे तीन दमदार स्टॉक जिसको आप आने वाले हफ्तों के लिए देख सकते हैं। एक बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निकल स्ट्रक्चर बन रहा है। तो चलिए जानते हैं कि कौन से हैं वो स्टॉक। और जैसा कि आपको पता है कि फ्राइडे के दिन जो हमने लाइव सेशन किया था उसमें हमने कंप्लीट डिस्कशन किया था कि अगर मार्केट में ब्रेकडाउन होता है, जो यूएस में इलेक्शंस हैं, तो वहाँ फिर पॉसिबिलिटी बनती है market, there is high possibility कि इक्कीस हज़ार पाँच सौ बाईस हज़ार के जो लेवल्स हैं वहाँ तक आ सकता है। तो अभी तक ये कंप्लीट एनालिसिस आपने नहीं देखा है तो टेलीग्राम में इस वीडियो का लिंक है, आप जाके देख लीजिए। और अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वहाँ का भी लिंक मिल जाएगा। सो चलिए बात करते हैं आज के स्टॉक्स के बारे में। जैसा कि आपने देखा कि लास्ट वीक मार्केट में एक मिला जुला कारोबार देखने को मिला, जहां लास्ट ट्रेडिंग सेशन में फ्राइडे में आईटी सेक्टर में एक वापस ब्रेकडाउन देखने को मिला। वहीं बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जो बिल्कुल ही मेक एंड ब्रेक लेवल पे हैं। तो इस गिरावट में एक अपॉर्चुनिटी भी बनती है, तो उससे रिलेटेड भी डिस्कशन हमने किया था लाइव सेशन में। बात करें कौन से हैं वो स्टॉक जिन पे आपको नज़र रखनी चाहिए, तो पहला जो स्टॉक है जहां पे आपको फोकस करना चाहिए वो है आपका अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल ने पीछे अगर आप देखोगे तो पीछे बहुत अच्छा खासा मोमेंटम दिया था और लास्ट वीक भी अगर देखा जाए तो एक वापस पुल बैक यहाँ पे मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। ये इसका लाइफ हाई है और इसको हमने मल्टीपल टाइम डिस्कस किया था। एक अच्छा खासा पुल बैक, तो आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना होगा। ये जो ट्रेंड लाइन है जहाँ से काफ़ी समय से ये रिजेक्शन लेता हुआ देखने को मिल रहा है, तो सात हज़ार पचास के ऊपर अगर ये निकलना शुरू होता है और क्लोजिंग देता है तो पहले तो अपना ये जो लाइफ हाई है जो कि तिहत्तर सौ चालीस वालीस के आसपास, एंड then ये स्टॉक फिर अपसाइड में आठ हज़ार की तरफ जाने की कोशिश करेगा। तो पहला जो स्टॉक है अपने लिस्ट में वो है अपोलो हॉस्पिटल। टेक्निकल स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा दिख रहा है, तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, वॉच लिस्ट में रखिए एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से। एक काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बनती हुई देखने को मिल रही है। दूसरे स्टॉक की बात करें तो दूसरा स्टॉक भी बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर चुका है। मैं बात कर रहा हूँ एफएल इंडिया के बारे में। एफएल इंडिया अगर आप देखोगे तो ये हमारा लेवल था, ये लाइफ हाई ब्रेकआउट था, इससे रिलेटेड हमने मल्टीपल वीडियोस और लाइव सेशंस में भी अपडेट किया था हमने। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली जो अपना पॉइंट है यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस बाइंग एरिया, वहीं कहीं आके स्टॉक रुका हुआ। लास्ट वीक अगर देखा जाए तो पुल बैक लेने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो अपसाइड से थोड़ा बहुत रिजेक्शन भी है। तो इसके लिए जस्ट एक लेवल ओवर लेवल का भी यहाँ पे आपको जोन दिखेगा जो कि तेरह सौ सत्तर से लेके लगभग लगभग ये जो जोन है तेरह सौ दस रुपये के आसपास। तो अगर जैसे ही ये निकालता है चौदह सौ पंद्रह रुपये के आसपास तो फिर ये लेवल आराम से आपको देखने को मिल जाएगा और ये भी एक तरह का पुल बैक ही होगा जो अगर आप देखोगे इस ब्रेकआउट का ये देखने को मिल जाएगा, जो कि अच्छा खासा यहाँ पे मल्टीपल टाइम रिजेक्शन लेने के बाद ये एक इंपॉर्टेंट पुल बैक बनता है। और अगर इसके नीचे निकलता है, समहाउ मार्केट ही ख़राब रहता है, तो फिर ये स्टॉक फिर नीचे आने की कोशिश करेगा जो कि हज़ार रुपये के लेवल। तो ये दो लेवल्स हैं, इसके ऊपर आप ध्यान रखिए। और यहाँ से अगर ये स्टॉक निकलना शुरू करता है तो फिर ये लाइफ हाई जो बनाया है सत्रह सौ के आसपास का, वहाँ कहीं जाने की कोशिश करेगा।
बात करें तीसरे स्टॉक के बारे में तो काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम आया था इस स्टॉक में और बहुत ही नॉन स्टॉक है। मैं बात कर रहा हूँ एल इंडिया के बारे में। एल इंडिया बिल्कुल ही मेक एंड ब्रेक लेवल पे खड़ा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक डबल टॉप का स्ट्रक्चर बनता हुआ देखने को मिल रहा है। ये स्टॉक मल्टीपल टाइम यहाँ से रिजेक्शन ले चुका है, तो डेफिनेटली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिमांड एरिया है, लेकिन वीक एरिया है क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो तीन से चार बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया। तो मार्केट की कंडीशनिंग जिस हिसाब से, तो अगर ये ब्रेकडाउन होता है, अगर क्लोजिंग स्टार्ट कर देता है जो कि लगभग आठ सौ साठ रुपये के नीचे, तो फिर एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बनेगी वापस इस स्टॉक में, जो कि सात सौ रुपये से लेके सात सौ दस रुपये से लेके लगभग छः सौ सत्तर रुपये तक का ये इंपॉर्टेंट डिमांड एरिया है, जहां कहीं ये स्टॉक आने की कोशिश करेगा। और अगर आप यहां से देखते हो तो स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा जो पहला जो टारगेट बनेगा वो लगभग इस लेवल का बनेगा चौंतीस पैंतीस परसेंट, एंड then जो लाइफ हाई का टारगेट है वो सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास का। तो ये थे आज के वीडियो के लिए ये तीन स्टॉक। आई होप आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.